नमस्कार, जय हिंद। दोस्तों, यदि आपको अपनी gk स्ट्रॉन्ग करनी है तो आपको प्रैक्टिस सेट पेपर लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हम क्या करते हैं एग्जाम में, एग्जाम में जो भी हमारे दिमाग में छिपा हुआ है, जो भी हमने पढ़ा हुआ है, वो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में छिपा हुआ है, इसको हम निकालते हैं एग्जाम में, बाहर निकालते हैं। और प्रैक्टिस सेट पेपर भी हमें यही प्रैक्टिस कराता है कि आपने जो पढ़ा है क्या आपसे बन रहा है, क्या आप निकाल पा रहे हो। इसलिए प्रैक्टिस सेट ज़रूरी है लगाना यदि gk स्ट्रॉन्ग करनी है। हमारे चैनल पर आपको रोज प्रैक्टिस सेट पेपर मिलता है। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। पहला क्वेश्चन पूछा गया कि पित्त किसमें जमा होता है, पित्त या बाइल ये किसमें जमा होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो प्रश्न के लिए आपका राइट आंसर है जो पित्त जमा होता है ये आपका पित्ताशय में जमा होता है। ऑप्शन नंबर बी, पित्त कहाँ जमा होता है? तो पित्त पित्ताशय में जमा होता है। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसके द्वारा किया गया? <clears throat> तो सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र का जो अध्ययन किया गया, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा विलियम हार्वे के द्वारा। Option number C, William Harvey ने सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किया था। पेसमेकर का संबंध हमारे शरीर के किस अंग से है? तो पेसमेकर जो होता है, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं फेफड़ा, हृदय, गुर्दा, दिमाग, इनमें से हृदय से संबंधित है pacemaker. Option number B, pacemaker जो है ये आपका हृदय से संबंधित होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया है कि सोते समय रक्त दाब में क्या परिवर्तन होता है। जब हम सोते हैं तो हमारे ब्लड प्रेशर में क्या परिवर्तन होता है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा कि जब हम सोते रहते हैं ना तो हमारा जो ब्लड प्रेशर है <clears throat> वो घट जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी ब्लड प्रेशर हमारा घट जाता है सोते समय। ऑप्शन नंबर ए माफ कीजिएगा, यहाँ पर प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ब्लड प्रेशर हमारा क्या हो जाएगा सोते समय, घट जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया कि शरीर की विशालतम धमनी, हमारे शरीर की सबसे बड़ी धमनी इनमें से कौन सी है? तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी जो धमनी होती है उसका नाम होता है आपका aorta. Option number C aorta, ये हमारे शरीर की विशालतम धमनी है। Option number C aorta right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? रक्त के अंदर कौन सी धातु मेटल पाया जाता है? तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिया गया हुआ बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आपने सुना होगा इसके बारे में। रक्त के अंदर अंदर आयरन या लोहा पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी, हमारे खून में लोहा या आयरन की मात्रा होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये धातु है। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो मानव के शरीर में जो खून है, रक्त है, उसको शुद्ध करने के लिए डायलिसिस किया जाता है। <clears throat> किडनी वैसे खून को शुद्ध करती हैं, लेकिन किडनी खराब हो जाए तो कौन सी मेथड यूज होती है? डायलिसिस से खून साफ होता है। Option number C dialysis right answer है।
हीमोग्लोबिन का कार्य इनमें से क्या है? शरीर के अंदर जो हीमोग्लोबिन पाई जाती है उनका काम क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन जो रहता है <clears throat> वो ऑक्सीजन को ले जाना उनका मुख्य कार्य होता है। ऑप्शन नंबर सी, ऑक्सीजन को ले जाना हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? हमारे खून का पीएच वैल्यू क्या होती है? तो मानव रक्त की जो पीएच वैल्यू होती है ये होती है 7.4। इसको स्टार लगा लो, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है। 7.4 मानव रक्त की पीएच वैल्यू होता है, मानव ब्लड जो है ब्लड का पीएच वैल्यू, ऑप्शन नंबर सी। उपास्थि तथा हड्डियों के निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व कौन सा है? हमारी हड्डियों के निर्माण के लिए कौन सा तत्व जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आवश्यक है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो हमारी जो हड्डियां होती हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है कैल्शियम। आप में से सबका आंसर सही चला गया होगा। किस किस ने कैल्शियम आंसर दिया हमें कमेंट करके बताओ। हड्डियों के लिए कैल्शियम जरूरी है। आप में से किस किस ने कैल्शियम बिल्कुल सही आंसर दिया है कमेंट करके हमें बताना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसकी पेशियों में स्वस्पंदन का गुण पाया जाता है? इनमें से किसकी पेशियों में स्वस्पंदन का गुण पाया जाता है? यहाँ पर क्या आंसर सही हो जाएगा? तो स्वस्पंदन का जो गुण पाया जाता है ये हमारे हृदय की पेशियों में पाया जाता है। हृदय ऑप्शन नंबर सी, ये अपने आप जो है दबती है, सिकुड़ती है, फैलती है, सिकुड़ती है, फैलती है, जिससे रक्त जो है पंपिंग जो होता है ना, रक्त पूरे शरीर में जाता है और पूरे शरीर से वापस आता है। स्वस्पंदन का गुण हृदय में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होता है? हमारी मांसपेशियों में कौन सा एसिड या अम्ल जमा हो जाएगा तो हमें थकावट महसूस होगी? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा, यदि हमारे शरीर में लैक्टिक अम्ल जम गया, जमा हो गया तो हमें थकान महसूस होगी। ऑप्शन नंबर ए, लैक्टिक अम्ल के जमाव से हमें जो है थकान महसूस होती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। मानव शरीर के निम्नलिखित अंगों में से कॉर्निया किसका भाग है? हमारे शरीर में जो अंग है उनमें से कॉर्निया कहाँ पाया जाता है? कान में, आंख में, वक्ष में या नाक में? तो जो कॉर्निया है ये हमारे शरीर की आंख में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी, कॉर्निया कहाँ पाया जाता है? तो आंख में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आंख राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में पूछा गया है कि नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग के द्वारा किया जाता है? तो हमारी आंख में प्रवेश करने वाला जो प्रकाश होता है उसकी जो मात्रा होती है उसका जो नियंत्रण किया जाता है वो आयरिस के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी, आयरिस के द्वारा हमारी आंख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आयरिस राइट आंसर है।
त्वचा का रंग किसके कारण होता है? हमारी जो त्वचा है, चाहे सांवली हो, गेहुआ हो, सफ़ेद हो, या जैसे अफ्रीकन लोग की बिल्कुल काली होती है, तो ये किसके कारण निर्धारित होता है? तो हमारी जो त्वचा है उसका जो रंग है वो मेलानिन के कारण निर्धारित होता है। ऑप्शन नंबर बी, मेलानिन से हमारी त्वचा का जो है रंग निर्धारण होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग इनमें से कौन सा है? हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? हृदय, यकृत, मस्तिष्क या फिर हमारे शरीर की चमड़ा, जो चमड़ी है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारे शरीर की चमड़ी, ये हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग है। पूरी, पूरा जो मांसपेशियां, हड्डियां चमड़ी से ही ढकी हुई है, तो चमड़ी जो है ये सबसे बड़ा, चमड़ा हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग है। ऑप्शन नंबर डी चमड़ा यहाँ पर राइट आंसर है। मनुष्य के आंसू में कौन सा एंजाइम होता है? हमारे आंख से जो आंसू निकलते हैं जिसमें जीवाणु मर जाते हैं, ऐसा कौन सा एंजाइम होता है? तो हमारे आंखों से जो आंसू निकलते हैं उसमें जो एंजाइम होता है वो होता है आपका lysozyme. Option number C lysozyme. Option number C ये हमारे आंखों के आंख से जो आंसू निकलते हैं उसमें एंजाइम पाया जाता है। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जाता है? हमारे शरीर में ऐसा कौन सा अंग है जिसका प्रत्यारोपण नहीं किया जाता? तो हमारे शरीर में जो मस्तिष्क है, दिमाग है, ऊपर जो खोपड़िया है, ये नहीं बदल सकती, इसका प्रत्यारोपण नहीं हो सकता। बाकी आजकल तो हृदय से लेके गुर्दा, फेफड़ा पूरा आदमी ही बदल देते हैं, मस्तिष्क नहीं बदल सकते, याद रखना। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर का कौन सा अंग पुनरुद्भवन को प्रदर्शित करता है? मतलब दोबारा वो अपने आप जो है पैदा हो सकता, बढ़ सकता है। मतलब यदि छोटा सा भी छोड़ दो आप, काट के लगा दो किसी का तो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एक काम करो, इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताओ, ये आज का आखिरी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप में से देखते हैं किस किस को पता है। ठीक है, मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूँ, दो में से कोई एक आंसर सही है। एक है आपका मस्तिष्क और दूसरा है आपका यकृत। यकृत और मस्तिष्क में से एक आंसर सही है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कौन सा आंसर सही है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो, चैनल पर सबसे पहली बार अभी आया हो पहली बार, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपको रोज प्रैक्टिस कराई जाएगी और आपकी रिकॉलिंग मेमोरी बढ़ाई जाएगी। एग्जाम में आप जो प्रैक्टिस करते हो, gk स्ट्रॉन्ग करने का वादा है, बस आप हमसे जुड़ जाइए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर कर दीजिए। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।